थाना अलीगन छेत्र में खेलम गाउं है वहां पे एक सूचना प्राप्थ हुई थी पुलिस को कि एक घर में एक कमरा है वहां पे बम रखा हुआ है ताप जानकारी पे पुलिस टीम वहां जाती है और ये सूचना सही पाई जाती है और वहां से बरामद होता है जिस व्यक्ति का घर था उसका नाम खान सिंग था उसके विरुत अभियोग पंच्कित किया जाता है परन्तु जब उसकी विवेशनात्मत करवाई की जाती है तो ये तर्थे सामने आता है कि उसके द्वारा जो आरूपी था उसके द्वारा वहां बम नहीं रखा गया था ये बम किसी और ने रखा था और इस घटना का पुलिस टीम ने अनावरण किया दो लोगों के नाम सामने आए एक का नाम बबलू और एक का नाम जैवीर जो उसी गाओं के रहने वाले थे उनको गिरफ़तार किया गया जब उनसे पूछताच की गई तब ये तर्थे सामने आए कि जो खान सिंग था उससे पूर में मंदिर के पास खड़े रही तक्योंकि ये घर ता वहाँ पे खड़े और घुमने फिरने को लेकर कई वार कहा सुनी हो चुकी थी उसी से छुपद होकर उसने इस तरह की प्लानिंग की थी कि उसके कमरे में इसको रख रख दिया था और यह था कि या तो यह फंस जाए इसमें आने था अगर एक्सिडेंटली अगर फटता है या किसी कारण बस फटता है तो उसमें उसको नुकसान पहुंचे इसमें एक और अपरादी का नाम सामने आए जिसका नाम हलीम है जो अभी फरार है यह बात सामने आ रही है कि जो इसका रॉम मेट्रियल है वो इसके द्वारा सप्लाई किया था था जहां तक उस सुतली बं को बनाने का बात है वो गाउं में ही गन्ने के खेतों में यह बनाये थे इन्हों और कुल 16 ऐसे बम जो है बरामत किये गये हैं जल्दी हलीम की गिरफतारी की जाएगी और इस चेन को कम्प्लीट जिया जाएगा